Hello friends, welcome to the class. Daily current affairs important for all the competitive exams, especially for SSC, CDS, CAPF and AFCAT. तो चलो शुरू करते हैं छः DECEMBER के CURRENT AFFAIRS। उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य ना प्राप्त हो जाए। और ये रहा हमारा सबसे पहला question, which edition of EU India competition week 2022 was organised on fifth DECEMBER? तो EU India competition week, okay, ये कब मनाया गया है? ये फाइव DECEMBER को मनाया गया है। और ये उसका कौन सा एडिशन था? तो उसका कौन सा एडिशन था, इससे पहले हम ईयू की बात कर लेते हैं। ओके, ईयू का फुल फॉर्म क्या है? European, European Union. Okay, European Union. और इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? इसके हेडक्वार्टर्स है Brussels, Brussels Belgium, Brussels Belgium में इसके हेडक्वार्टर्स है। ओके, इसमें टोटल, टोटल मेंबर्स कितने हैं? इसमें टोटल मेंबर्स कितने हैं? इसमें है 27 मेंबर्स। ओके, इसमें 27 मेंबर्स है। और इसमें से ही ईयू में से ही यूके की एग्जिट, यूके की एग्जिट ईयू में से ही उसको क्या बोलते हैं? ब्रेग्जिट। ओके, ब्रेग्जिट ये किसको बोलते हैं? ईयू में से यूके के निकलने को। और अब बात करें ईयू इंडिया कंपटीशन वीक की, तो ये फिफ्थ DECEMBER को हुआ और ये इसका कौन सा एडिशन था? ये था फिफ्थ एडिशन। ओके, ये फिफ्थ एडिशन था। और ये मनाया क्यों गया है? कॉपरेशन को बढ़ाने के लिए, कॉपरेशन को बढ़ाने के लिए, ईयू और इंडिया के बीच में कॉपरेशन को बढ़ाने के लिए। उसके बाद डिजिटल लिटरेसी के लिए, डिजिटल लिटरेसी को बढ़ाने के लिए, ओके, डिजिटल लिटरेसी को बढ़ाने के लिए, और साथ ही में, साथ ही में एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, ओके, ट्रेड को बढ़ाने के लिए, ट्रेड और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए ये मनाया गया। ओके, तो ये कौन सा एडिशन था? Fifth edition of EU India competition week held on five DECEMBER। चलते क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। When, when did union agriculture minister Narendra Singh Tomar, okay, mister Tomar, Narendra Singh Tomar ji launch the agriculture investment portal? तो agriculture investment portal Narendra Singh Tomar ji ने कब लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है पाँच DECEMBER को। ओके, पाँच DECEMBER को इस पोर्टल को लॉन्च किया है और वो एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जी ने किया है। ओके, और पाँच DECEMBER को क्या होता है? पाँच DECEMBER को ही हम कौन सा डे मनाते हैं? World, world soil day. Okay, world soil day ये हम कब मनाते हैं? पाँच DECEMBER को। और इस बार की थीम क्या थी? Soil, soil where food grows. Okay, where food grows, ये इसकी थीम थी। ओके, अब इसी के साथ हम देख लेते हैं और कौन कौन से पोर्टल हाल फिलहाल में लॉन्च हुए हैं। हाल फिलहाल में कौन कौन से पोर्टल लॉन्च हुए हैं, तो एक है Jan Samarth portal, Jan Samarth portal, okay, Sarathi app, Sarathi app, Sarathi app, Sarathi app के बाद में Sambhav portal, Sambhav, Sambhav portal, okay, Sambhav portal के साथ में e Amrit portal, e Amrit portal, e Amrit portal, e Amrit portal और knowledge portal, okay, knowledge portal और बैट्स, ओके, बैट्स एप्लीकेशन। अगर जन समर्थ पोर्टल की बात करें, जन समर्थ पोर्टल की बात करें तो ये किसके लिए लॉन्च हुआ था? क्रेडिट लिंक स्कीम के लिए, okay, credit, credit link scheme के लिए ये लॉन्च हुआ था। सारथी ऐप की बात करें तो इसे किसने लॉन्च किया था? सेबी ने, ओके, सेबी ने सारथी ऐप लॉन्च किया था। संभव पोर्टल की अगर बात करें तो ये किसने लॉन्च किया था? संभव पोर्टल लॉन्च किया था यूपी गवर्नमेंट ने। ई अमृत पोर्टल की बात करें, ई अमृत किसने लॉन्च किया था? नीति आयोग, ओके, नीति आयोग ने लॉन्च किया था ई अमृत पोर्टल। और नॉलेज पोर्टल की अगर बात करें तो ये किसने लॉन्च किया था? केवीआईसी, केवीआईसी ने ये लॉन्च किया था। और बैट्स की बात करें तो प्रसार भारती, बैट्स किसने लॉन्च किया था? प्रसार भारती, प्रसार भारती ने बैट्स ऐप लॉन्च किया था। और समृद्धि की बात, बात करें, समृद्धि, समृद्धि पोर्टल ये किसने लॉन्च किया था? ये लॉन्च किया था न्यू दिल्ली गवर्नमेंट ने, ओके, न्यू दिल्ली गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया था। तो सारे इंपॉर्टेंट पोर्टल हमने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, in the recently released world wide cost of living survey 2022, which is the most expensive city in the world. तो मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी वर्ल्ड में कौन सी है? तो इसमें फर्स्ट रैंक पर दो, दो, दो सिटीज़ एक साथ में रहे, तो वो दोनों है न्यूयॉर्क और सिंगापुर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? Both A and B, okay. तो न्यूयॉर्क और सिंगापुर दोनों ने टॉप किया है world wide cost of living survey 2022। और इसे लॉन्च कौन करता है? इसे लॉन्च करता है E I U, economic intelligence unit. E I U इसे लॉन्च करता है। और ई आई यू का फुल फॉर्म क्या है? इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, ओके। और इसमें बात करें लास्ट पोजीशन की, लास्ट पोजीशन इसमें है 172 और ये किसे मिली है? डमास्कस। डमास्कस जो कि कैपिटल है सीरिया की, सीरिया की जो कैपिटल है उसे लास्ट पोजीशन मिली है, ओके। और लास्ट पोजीशन कौन सी थी? 172। इंडिया की रैंकिंग देख लेते हैं अलग-अलग इंडेक्स में। इसी को लेकर अगर हम बात करें सबसे पहले travel and tourist index, okay, travel and tourism index, okay, travel and tourist index, okay. उसके बाद global gender gap index, global, global gender gap index, global gender gap index, okay. उसके बाद global peace index, global peace index, H D I, press, press freedom index, press freedom index, okay.
Global hunger index, global hunger index, okay, और global happiness index, happiness index, okay, इन सब में इंडिया की रैंकिंग देख लेते हैं हम। तो टूरिज्म रैंकिंग में इंडिया की कौन सी रैंक है? इसमें इंडिया की rank fifty fourth, okay, fifty fourth. उसके बाद जेंडर गैप से, जेंडर गैप इंडेक्स में इंडिया की रैंक कौन सी है? थर्टी फिफ्थ। पीस में इंडिया की रैंक कौन सी है? पीस, पीस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है one thirty five, one thirty five. H D I में इंडिया की रैंक कौन सी है? एच डी I में इंडिया की रैंक है one thirty two, one thirty two. Press में इंडिया की रैंक कौन सी है? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंक कौन सी है? प्रेस फ्रीडम में इंडिया की रैंक कौन सी है, ये कमेंट में बताओ आप। ओके, वन फोर्टी और वन फिफ्टी कितनी है? अगर हंगर इंडेक्स की बात करें तो इंडिया की रैंक ग्लोबल हंगर इंडेक्स में वन जीरो सेवन, और हैप्पीनेस की अगर बात करें तो हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है, हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है one thirty six, okay, one thirty six India की हैप्पीनेस में रैंकिंग है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आ, Which Indian bank has recently received the Bankers, uh, Bank of the Year Award, the Bankers Bank of the Year Award 2022 at the Global Banking Summit? तो ये कौन सी बैंक को मिला? तो ये मिला है कैनरा बैंक को। ओके, कैनरा बैंक को। इसे बैंकिंग नोबेल भी बोलते हैं, banking Nobel prize. Okay, Nobel of banking, Nobel of banking, Nobel prize of banking, ये कौन सा है? The bankers bank of the year award. और ये मिस किस, किसे मिला है? कैनरा बैंक को। ओके, किसे मिला है? कैनरा बैंक को। और ये दिया कहाँ पे गया है? ये दिया गया है लंदन में। ओके, ये दिया गया है लंदन में। अब हाल ही में किए हुए सारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स देख लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट अवार्ड्स में सबसे पहला award Whitley award, Whitley award, Whitley, Whitley award, okay, Whitley award के बाद में ज्ञानपीठ अवार्ड, ज्ञानपीठ, ज्ञानपीठ पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार। उसके बाद में दादा साहेब फाल्के अवार्ड, दादा, दादा साहेब फाल्के अवार्ड, ओके, दादा साहेब फाल्के अवार्ड। और, और कौन से अवार्ड? विटली अवार्ड किसे मिला है? विटली अवार्ड किसे मिला है? ये मिला है विटली अवार्ड किसे मिला है? चारुदत्ता, चारुदत्ता मिश्रा, ओके, चारुदत्ता मिश्रा इन्हें मिला है, चारुदत्ता मिश्रा को विटली अवार्ड। ज्ञानपीठ, ज्ञानपीठ अवार्ड किसे मिला है? नील, नीलमणि, नीलमणि फूकन, ओके। और दादा साहेब फाल्के अवार्ड ये कौन से नंबर का था? फिफ्टी सेकेंड। और ये किसे मिला है? ये मिला है, ये किसे मिला है? आशा, आशा पारेख, आशा पारेख जी को फिफ्टी सेकेंड दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिला है। Who is the first Indian to win the silver in the Asia Junior Badminton Championship? तो एशिया जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में पहली बार सिल्वर किसने जीता है? तो ये जीता है उन्नति हुड्डा ने, उन्नति हुड्डा ने ये अवार्ड जीता है। ओके, और इसमें टोटल इस चैम्पियनशिप में एशियन बैडमिंटन चैम्पियनशिप में टोटल अवार्ड्स कितने आए हैं? तो इसमें अवार्ड्स आए हैं टोटल फाइव, उसमें तीन सिल्वर हैं, दो ब्रॉन्ज हैं, ओके, तीन सिल्वर हैं और दो ब्रॉन्ज है। उसमें अंडर सेवनटीन, अंडर सेवनटीन में, अंडर सेवनटीन में सी, आ, में सिल्वर मेडल लेने वाली सबसे पहली बैडमिंटन प्लेयर कौन बनी है? वो बनी है उन्नति, उन्नति हुड्डा, ओके। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला question, who inaugurated the sixty fifth foundation day of Directorate of Revenue Intelligence? Directorate of Revenue Intelligence का sixty first, sixty fifth foundation day किसने इनॉग्रेट किया है? तो ये इनॉग्रेट किया है निर्मला सीतारमन जी ने, ओके। किसने इनॉग्रेट किया है? निर्मला सीतारमन जी ने। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। Who is the winner of Vijay Hazare trophy? Who is the winner of Vijay Hazare trophy? तो विजय हजारे ट्रॉफी इस बार किसने जीती है? तो वो जीती है सौराष्ट्र ने, ओके। विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती है? सौराष्ट्र ने। तो Saurashtra is the winner of Vijay Hazare trophy. और अभी तक हम इसके बारे में कौन सा पढ़ रहे थे? इसके पहले विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती थी? हिमाचल प्रदेश ने, ओके। हिमाचल प्रदेश ने 2021 की, 2021 की विजय हजारे ट्रॉफी जीती थी। अब 2022 का विनर कौन है? 2022 का विनर है सौराष्ट्र। और इसका फाइनल किसके साथ हुआ था? मुंबई के साथ, ओके। फाइनल किसके साथ हुआ था? मुंबई के साथ में। और मुंबई ने अभी कौन सी ट्रॉफी जीती है? मुंबई ने अभी कौन सी ट्रॉफी जीती है? सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती इस साल की? मुंबई ने। अगर डोमेस्टिक क्रिकेट की बात करें तो डोमेस्टिक क्रिकेट में कौन कौन सी ट्रॉफी होती है? Ranji, Ranji trophy, okay, Duleep trophy, Duleep trophy, Vijay Hazare trophy, Vijay Hazare trophy, Irani cup, Irani cup, उसके बाद Syed Mushtaq Ali trophy, okay, Syed Mushtaq Ali trophy. तो रणजी इस बार किसने जीता है? एमपी ने, और पहली बार जीता है। दुलीप ट्रॉफी वेस्ट जोन ने जीती है, वेस्ट जोन ने जीती है। Irani cup rest of India ने जीता है, रेस्ट ऑफ इंडिया ने जीता है। और Vijay Hazare last, last year जीती थी हिमाचल प्रदेश ने, इस बार किसने जीत ली है? सौराष्ट्र ने, ओके। सौराष्ट्र ने 2022 विजय हजारे कप जीत लिया। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात करें तो ये किसने जीती थी? मुंबई ने, ओके। ये किसने जीता है? मुंबई ने। अगर इंटरनेशनल टूर्नामेंट की बात कर लें तो ICC T twenty world cup किसने जीता है? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है इंग्लैंड ने, ओके। हुआ कहाँ पे था? ऑस्ट्रेलिया में। अगर एशिया कप की बात करें, एशिया कप किसने जीता है? श्रीलंका ने। हुआ कहाँ पर था ये? हुआ था ये यूएई में, ओके। इसका होस्ट वैसे श्रीलंका ही था, लेकिन श्रीलंका के इकोनॉमिक क्राइसिस के चलते ये कहाँ पे हुआ था? यूएई में। और अगर अगर हम विजय हज़ारे ट्रॉफी की बात ही करें, विजय हज़ारे ट्रॉफी की बात करें तो इसमें ही एक ओवर में 43 रन मारने वाले पहले बैट्समैन कौन बने हैं? वो है ऋतुराज गायकवाड़। ऋतुराज गायकवाड़, इन्होंने एक ओवर में 43 रन मारे हैं और एक ही ओवर में सात सिक्सेस मारे हैं। आ, तो ये करने वाले सबसे पहले बैट्समैन कौन है? ऋतुराज गायकवाड़। और हाईएस्ट हाईएस्ट रन स्कोरर कौन है? हाईएस्ट रन स्कोरर कौन है जिन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट में सबसे ज़्यादा स्कोर किया है इंडिविजुअल स्कोर सिंगल मैच में, तो वो है N Jagadeesan, N Jagadeesan, N Jagadeesan. Okay, player of the month for October month, ICC player of the month for October month कौन है? वो है Virat, Virat Kohli, Virat Kohli. Okay, thousand run T twenty, T twenty में एक ही साल में मारने वाले फर्स्ट इंडियन कौन बने हैं? वो बने हैं सूर्य कुमार, सूर्य कुमार यादव, सूर्य कुमार यादव। ओके, सो क्रिकेट से रिलेटेड हमने मैक्सिमम पॉसिबल चीज़ें यहाँ पे कवर कर लिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which Parakram Diwas was celebrated in Rajasthan Longewala? Okay, तो कौन सा पराक्रम दिवस अभी लोंगेवाला में सेलिब्रेट किया गया था? तो अभी सेलिब्रेट किया हुआ है fifty first, fifty first Longewala Parakram Diwas. Okay, Longewala Parakram Diwas, आ, ये पराक्रम दिवस हम क्यों मनाते हैं? क्योंकि 1971 में जब ऑपरेशन ट्राइडेंट हुआ था उसके बाद में, उसके बाद में पाकिस्तान ने रिटेलिएट करते हुए लोंगेवाला पर, लोंगेवाला पर अटैक किया था। ओके, लोंगेवाला पर अटैक किया था और वहाँ पर मेजर, मेजर कुलदीप सिंह, मेजर कुल, कुलदीप सिंह जो वहाँ के कमांड में थे, मेजर कुलदीप सिंह, उन्होंने अपने 120 सोल्जर्स के साथ में उस पोस्ट को, उस पोस्ट को डिफेंड किया था। ओके, पाकिस्तान की पूरी फोर्स के अगेंस्ट मेजर कुलदीप सिंह ने अपने 120 सोल्जर्स के साथ में वहाँ पे डिफेंड किया था। इसीलिए हम fifty first long, fifty first Parakram Diwas मना रहे हैं लोंगेवाला में। और ये कब मनाते हैं? ये कब मनाते हैं हम? ये मनाते हैं 5 दिसंबर को। ओके, 5 दिसंबर को। और 4 दिसंबर को हम क्या मनाते हैं? 4 दिसंबर को हम मनाते हैं Indian navy day. Indian navy day, Indian navy day क्यों मनाते हैं इस दिन? क्योंकि इसी दिन ऑपरेशन ट्राइडेंट इंडियन नेवी ने सक्सेसफुली कैरी आउट किया था। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। When was the Divya Kala Mela, Divya Kala Mela was inaugurated in New Delhi? तो दिव्य कला मेला इनॉग्रेट कब किया है दिल्ली में? तो ये किया गया है 2 दिसंबर को। ओके, 2 दिसंबर को। दिव्य कला मेला में जितने भी स्पेशली एबल्ड पर्सन होंगे, स्पेशली एबल्ड पर्सन होंगे, वो सारे इकट्ठा होंगे आ, एक फेस्टिवल के अंदर। ओके, इस फेयर के अंदर दिव्य कला मेला में इसमें specially, specially abled, specially abled person के लिए, आ, ये फेयर रखा गया है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Recently which international space agency has successfully used steam for spacecraft operation? तो अभी किसने स्टीम को यूज़ किया है स्पेसक्राफ्ट ऑपरेशन के लिए? तो वो है जाक्सा। जाक्सा कहाँ की एजेंसी है? ये है जापान की। अगर नासा की बात करें तो ये यूएसए की है, इसरो इंडिया की है, और इसके चेयरमैन कौन है? इसके चेयरमैन है सोमनाथ। ओके, सोमनाथ इसके चेयरमैन है। और रॉस कॉस्मोस की बात करें तो ये रशिया की स्पेस एजेंसी है। Artemis mission, Artemis mission mission किसका है? आर्टेमिस मिशन था नासा का। इंडिया की बात करें तो Aditya L one, Aditya L one, Shukrayaan, Shukrayaan, Shukrayaan और गगनयान, और गगनयान, ये तीनों इंडिया के अपकमिंग मिशन है। Okay, Aditya L one solar mission है, शुक्रयान वीनस मिशन है, और गगनयान एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजने वाला मिशन है। ओके, और पैरा एस्ट्रोनॉट की बात करें तो पैरा एस्ट्रोनॉट का नाम क्या है? ओके, पैरा एस्ट्रोनॉट का नाम है John McFall. Okay, John McFall, और ये कहाँ के हैं? यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इन्हें डिक्लेयर किया है कि ये फर्स्ट पैरा एस्ट्रोनॉट हैं। ओके, और अभी हाल ही में चंद्रयान टू ने, चंद्रयान टू ने, चंद्रयान टू ने मून पर, मून पर चंद्रयान टू का जो ऑर्बिटर है उसने मून पर सल्फर के, सल्फर के आ, बहुत सारा, आ, बहुत सारा क्या, बहुत सारा अबंडेंस पाया था। ओके, सल्फर की अबंडेंस को पाया था आ, मून पर। Okay, so that's it for today. If you do like the video, please like, share and subscribe. Press the bell icon for regular updates. Keep watching, keep supporting. Thank you.